So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Pocket FM जब आप अपने Samsung के डिवाइस में इंस्टॉल करते हैं बट आपको प्ले स्टोर में शो होता है कुछ टाइप का एरर जिसमें लिखा रहता है your device isn't compatible with this version and आप इस ऐप को इंस्टॉल नहीं कर पाते हैं अपने Samsung के डिवाइस में, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, देखिए यहाँ पे जैसे कि हम अपने Samsung के डिवाइस में इस ऐप को सर्च करते प्ले स्टोर में, हमें यहाँ पे कोई भी एरर देखने को नहीं मिलता, ठीक है। बट आपको जो एरर देखने को मिलता है इसका एक ही रीज़न है कि आपके डिवाइस का जो वर्जन है, आपके Samsung के डिवाइस का जो वर्जन है वो काफ़ी ओल्ड हो चुका है। ओल्ड वर्जन की वजह से आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ठीक है। तो सिंपल सा इसका सॉल्यूशन है, आपको जाना है अपने Samsung डिवाइस के सेटिंग्स में, देन आपको सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करना है और आपको अपने Samsung के डिवाइस को अपडेट करना है। जैसे आप अपडेट करेंगे आपका ये जो एरर है ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब इसमें काफ़ी लोगों का ये भी डाउट हो सकता है कि हमारे डिवाइस में तो अपडेट ही नहीं आते तो हम क्या करें। तो उस सिचुएशन में आपको Pocket FM का ओल्ड APK डाउनलोड कर लेना है एंड आप उसे यूज़ कर पाएंगे। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.